शावधान नहीं रहेगा तो अपना ही हाथ तोड़ बैठेगा या पैर तोड़ देगा उसको इचोट लगेगी बाल काटने वाला जो होता है नाई वो अगर बाल काटते समय अगर असावधान रहे तो डाड़ी बनवाते हैं जो लोग अस्त्रे से तो बनाते समय अगर वो नजाम सावधान नहीं रहा तो गाल चिल देगा या गरदन की चमड़ी चिल देगा कईयों का चिल भी देते हैं निकाल भी देते हैं खून थोड़ा एक आदमी बाल कटाने गया पहलवान था वो पहलवान अजाम ने कहा कि अगर मैं आपका मुंदन कर दूँ एक दम बाल डाड़ी सब काट दूँ मुंदन कर दूँ तो आपको कोई पहचान ही नहीं पाएगा पहलवानने का फिर मैं तेरी वो हालत करूँगा कि तेरे को भी कोई पहचान नहीं पाएगा मैं भी ऐसी हालत कर दूँगा तेरी ये एक दूसरे को नीचा दिखाने की जो भावना होती है न वो भी गलत है पढ़ाई में जो आकिकत में जो इस परधाय सिखाई जाती है न तो वो एक दूसरे से थोड़ा उनती करने के लिए एक दूसरे को प्रोचसान देने के लिए है एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए नहीं होनी चाहिए कि भाई तुम भी सफल बनो सब विद्यारती सफल बने उसके लिए होनी चाहिए जबकि आजकल कई जगे एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए करते हैं तो ये भी न हो कारपेंटर की पकड ठीक नहीं होगी तो शायद उसका भी हाथ कट जाए काम करते समय चित्रकार एका अगर ता पूर्वक हाथ न चलाए तो चित्र खराब हो जाएगा कलर खराब होगा और चित्रकार की पेंटर की छवी भी खराब होगी कि भई ये ठीक काम नहीं करता है तो उसके लिए भी जरूरी है कार चलाते समय जरूरी है एक और आदमी पीछे दूसरी कार में था, तो उसको जल्दी थी, वह इसको ओवर्टेग करना चाता था, पर वो महिला बार बार हाथ दिखाती, जो ही ओवर्टेग करने को होता, तो उसको होता कि शायध इसको राइट टर्न करना है, पिर देखा है तो मूडी नहीं, फिर हाथ निकाला, वो गाड़ी धीरे कर गया, आखिर उसने रॉंग साइड से ओवर्टेक करके गाड़ी आगे ले जाके रोक दी, ब्रेक लगा दी, उसने भी रोकी महिला ने, तो इसने गुस्से से बोला कि आप बहुत देर से हाथ दिखा रही हैं मेडम, आप मुड़ती तो हो नहीं, फिर बार-बार हाथ क्यों दिखा रही थी, तो उसने कहा कि मुझे मुझे मुड़ना नहीं था, तो मैं मुड़ने के लिए हाथ नहीं निकाल रही थी, तो काय के लिए बार-बार ऐसा कर रही थी, बोले मैंने नेल पोलिश लगाई थी, तो सुखा रही थी, नेल प वीर्त कीछेश टाएं करने और नेल पॉलिश जो लगाते नहों सुनना नेल पॉलिश में केमिकल होता है अपन रोटी खाएंगे तो वो हाथ मुं में तो जाएगा तो नेल पॉलिश का थोड़ा केमिकल भी पेट में जाएगा और वो आगे चलके कैंसर जैसी खतरनक बीमारियां करेगा इसलिए ये तो लगाना ही नहीं चाहिए बीमारी से बचना हो तो पर अगर बीमारी का लाब लेना हो तो जरूर लगाना चाहिए तो कार चलाते समय कार चालक को भी सावधान रहना पड़ता और एकागरता उसको भी चाहिए रसोई बनाते समय जो बहन, मा, भावी, खाना बना रही है तो वो भी सावधान रहते है कि नमक तो इतना ही पड़े मिरच इतनी पड़े जीरा इतना, हल्दी इतनी, दनिया इतना वो भी एकागरता पूरवक बनाते तो सबजी, रोटी, दाल, चावल सब अच्छा बन जाता है खाना, खाने वाला खुश होता है कि भी बोजन अच्छा किया मैंने तो एकागरता हर जगे चाहिए अर्जुन बड़े नीतीमान और वीर पुरुष थे परन्तु वो भी भगवान से पूछते हैं कि मन की चंचलता कैसे मिटे तो अर्जुन जैसे अर्जुन ने भी ये पूछा तो सोचो आज कल के सुखान वेशी और भोगा सक्त व्यक्ति के मन के बारे में तो क्या कहा जाए उनका मन कितना चंचलता होगा मन की चंचलता बढ़ती है वस्तु व्यक्ति के प्रति आसकती के कारण और मिट जाती है गुरुचर्णों की प्रीती के कारण बढ़ जाती है वस्तु व्यक्ति की आसकती के कारण और मिट जाती है गुरु चर्णू की प्रीती के कारण तो अब मिटाना है कि उसको बढ़ाना है वो आप सोचे इंद्रिया है ना हमारी आख, कान, नाख, जीब, त्वच्चा वो इंद्रिया मन को कई दिशाओं में खिंचती है आख रूप के तरफ खिंचेगी, कान, शब्द के तरफ खिंचेगा ज़रा गाना सुन ले जो नए बच्चे आए हैं पहली बार आएं मैं उनके लिए बोलू मैंने पिछली शिबिर में शायद वो बात कही थी कि गुजरात में आनंद है और राजस्थान में बीकानेर है इन दो जगाओं पर ऐसी गटना गटी रात को कॉलेज के लड़के लड़कियां पार्टी में डांस कर रहे थे किसी पार्टी पलोट में कुली जगा में और फिलम का कोई गाना बज़रा था जलक दिखला जा आजा ऐसा कोई गाना होगा मुझे पता नहीं अकबार में छपा था मुझे बताया गया ऐसा गाना चल रहा थो लड़के लड़कियां डांस कर रहे थे और ये गाबी रहे थे सीडी के साथ तो क्या हुआ बार बार आजा आजा शब्द रिपीट हो रहा था न तो आसपास जितने भूत रहते थे वो आकर उनमें गुश गए योगि भूत प्रेतों ने सोचा कि हमको बुला रहे हैं आजा आजा तो ठीक है तुमने पुकारा तो हम चले आए इसलिए ऐसे फिल्मों के गीत जो बुद्धी बिगाडते हैं और प्रेतों को गुशाते हैं फिर क्या पता बार निकले कि नहीं नहीं निकले हो तो अच्छा ही है भले थोड़ा उनको दिखाए कि तुने बुलाया तो मैं कैसा आया बराबर ये विध्यारतियों को युवानों को दुखी करेगा तो इंद्रिया है वो मन को कही दिशाओं में खींचती है परंतु बुद्धी विवेकवती हो ज्यान उसमें हो तो उस पवित्र बुद्धी के द्वारा हम ये समझ सकते हैं कि इंद्रिया मन को खीच रही है पर आज तक मिला क्या कई विद्यार्थी मनमानी कर रहे हैं उनको क्या मिल गया सुबह उठकर कई टीवी पर देख देखकर और वो भी मैच खेलने लग जाते हैं देखा देखी अब सुबह सुर्योदे का समय है शांत बैठना चाहिए था गुरुदेव की तस्वीर को सामने रखकर एक टक देखना चाहिए था ऐसे प्रियोग करने चाहिए थे न कि इस फालतु कामों में अपना समय गवाना खेलना को उधना उतना मुख्य नहीं है जितना जब तप और साधन उपासना मुख्य है पहले के जमाने में विद्यार्थी पढ़ते थे तो उपासना भी करते थे बाकी के टाइम में आज कल पढ़ते हैं तो बाकी के टाइम में टीवी देखते हैं मैच देखते हैं या खेल कुद में चले जाते हैं तो वो होना चाहिए पर अमुक उसका समय हो एक शंदी काल हो सुबह का दुपैर का शाम का तो जब ध्यान होना चाहिए दुकान पर बैठते हैं कोई सर्विस में जाते हैं और दुपैर को न कर पाएं तो बात अलग है जिस व्यक्ति की मानसिक शक्ति अगर अविवेक के कारण खर्च हो गई न सुनने का सुनते रहे न देखने का देखते रहे तो मानसिक शक्ति जो है या दुप में खुले सिर घुमते हैं तो मानसिक शक्ति अविवेक के कारण नश्ट हो जाती है न तो लोग बिचारे दुरूबल और हीन मानसिक ताके शिकार बन जाते